तो आ गए यार एक और नई वीडियो के साथ वापिस। तो गाइस आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ किस तरह से आप जो यूट्यूब वीडियो अपलोड करने के पहले ही ये पता कर सकते हो कि आपके वीडियो पे व्यूज़ आएंगे या नहीं। तो गाइस आज मुझे जो एक कमाल की ट्रिक पता चली है जिसके हेल्प से आप लोग जो है ये पता कर सकते हो आप किस टॉपिक पे वीडियो बनाओगे तो आपको कितने व्यूज़ मिलेंगे और आपको किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए जिससे आपको ज़्यादा व्यूज़ मिले। तो सब कुछ मैं आपको जो डिटेल में समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस अभी सबसे पहले मैं अपने जो यूट्यूब स्टूडियो बीटा ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर गाइस इस वीडियो में जो भी मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ सारी प्रोसेस आप जो अपने मोबाइल से भी फॉलो कर सकते हो। तो गाइज़ आप लोगों ने जो tubebuddy एक्सटेंशन के बारे में तो सुना ही होगा। अगर आपके पास मोबाइल है तो आप जो है मोबाइल में भी tubebuddy एक्सटेंशन फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। तो इस टॉपिक के ऊपर मैंने अपने चैनल पर पहले से ही वीडियो बना रखी है, तो उस वीडियो की लिंक मैं आपको जो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो उस वीडियो को देख के आप लोग जो है tubebuddy एक्सटेंशन मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर गाइज़ मैं tubebuddy ऐप की बात नहीं कर रहा हूँ, आप जो है tubebuddy एक्सटेंशन को मोबाइल में यूज़ कर सकते हो। और अगर आपके पास पीसी या लैपटॉप है तो आप जो पीसी लैपटॉप में भी tubebuddy एक्सटेंशन को किस तरह से ऐड कर सकते हो उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है। तो दोनों वीडियो की लिंक मैं आपको जो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप जो tubebuddy एक्सटेंशन को ऐड कर लोगे, आप लोगों के चैनल के साइड में जो इस तरह का tubebuddy का आइकन मिलेगा, आपको उस आइकन पर क्लिक करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है एक्सटेंशन टूल, जहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा keyword explorer का। आपको इस पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो कीवर्ड सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो अभी यहाँ से जो भी मैं आपको आगे प्रोसेस बता रहा हूँ प्लीज़ उन सारी प्रोसेस को ध्यान से सुनना। तो अभी यहाँ पर मैं जो सर्च कर लेता हूँ Facebook से पैसे कैसे कमाएं। तो गाइज यहाँ पर आपको जो भी टॉपिक है, जिस भी टॉपिक पे आपको वीडियो बनाना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको जो सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ Facebook से पैसे कैसे कमाएं। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सिर्फ 100 में से 11 लोग जो है ये कीवर्ड को यूज़ करते हैं। अगर अब इस कीवर्ड को यूज़ करके मैं वीडियो बनाऊँगा तो सिर्फ मुझे जो है 100 में से 11 ही व्यूज़ मिलेंगे। मतलब 100 में से सिर्फ 11% लोग जो है यूट्यूब पर ये सर्च करते हैं Facebook से पैसे कैसे कमाएं। और उसके नीचे जो इंस्ट्रक्शन लिखे यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हो। यहाँ पर ये लिखा है कि इस कीवर्ड पे रैंक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तब यहाँ पर मुझे पता चल गया कि अगर मैं एक ये कीवर्ड को यूज़ करता हूँ अपने वीडियो में तो मेरा वीडियो रैंक नहीं होगा, मेरे वीडियो पे व्यूज़ नहीं आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलता है स्कोर एनालिसिस का, जहाँ पर आप इसकी सर्च वॉल्यूम देख सकते हो और यहाँ पर इसका कॉम्पिटिशन भी देख सकते हो कि कितना ज़्यादा है। अब यहाँ पर अगर ये कीवर्ड अगर कोई बड़ा यूट्यूबर यूज़ करता है तो ऑब्वियसली बात है उसके वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ आएंगे क्योंकि उसके पास अच्छा सब्सक्राइबर बेस है। बट अगर आप स्टार्टिंग के स्टेज में ऐसे इस कीवर्ड को यूज़ करके वीडियो बनाते हो तो आपके वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ नहीं आएंगे। तो यहाँ पर गाइस इसके अगर मंथली सर्चेज देखोगे तो एट आठ हज़ार साठ आठ हज़ार छः सौ लोग दो आठ हज़ार छः सौ लोग जो है गाइस इस कीवर्ड को यूज़ करते हैं मंथली। तो यहाँ पर गाइस ये क्लियर हो जाता है कि इस कीवर्ड को अगर हम अपनी यूट्यूब वीडियो में यूज़ करेंगे तो हमें जो है वीडियो पे व्यूज़ बहुत कम मिलेंगे। अब यहाँ पर मैं इसके आगे ऐड कर देता हूँ Facebook से पैसे कैसे कमाएँ 2020।
अब यहाँ पर मैं इसको सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद इसका अगर स्कोर देखोगे तो 100 में से 34 लोग जो है इस कीवर्ड को यूज़ कर रहे हैं यूट्यूब पर। मतलब 100 में से 34 व्यूज़ आपको मिल सकते हैं आपके यूट्यूब वीडियो पे। अगर आप यहाँ पे नीचे देखोगे तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन वापस से आ रहा है और यहाँ पर ये क्लियरली लिखा है कि यहाँ पे कॉम्पिटिशन भी है, बट आप जो इस कीवर्ड पर रैंक कर सकते हो अगर आपका वीडियो का कंटेंट अच्छा होगा तो। तो यहाँ पर गाइस अगर आपको Facebook से पैसे कैसे कमाई इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाना है तो आपको ये कीवर्ड यूज़ करना चाहिए, जो कि है Facebook से पैसे कैसे कमाए 2020, क्योंकि 100 में से 34 लोग इसे जो है यूट्यूब पर सर्च कर रहे हैं। इसका कंपटीशन भी इतना ज़्यादा नहीं है और इसका सर्च वॉल्यूम भी अच्छा ही है और यहाँ पर इसके मंथली सर्चेज भी जो है बहत्तर हज़ार के आसपास है। तो यहाँ पर गाइस आपको जो इस keyword explorer के हेल्प से ये पता चल जाता है कि आपको कौन सी कीवर्ड अपने वीडियो में यूज़ करना है, तो आप जो इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके वीडियो पे व्यूज़ आएंगे या नहीं। तो यहाँ पर गाइस आपको जो उसके बाजू में ऑप्शन मिलता है रिजल्ट का, और रिजल्ट में अगर आप देखोगे तो थर्ड नंबर पर मेरी वीडियो आ रही है, क्योंकि इस वीडियो इस टॉपिक के ऊपर जो है मैंने भी वीडियो बना रखी है। अभी मेरे इस वीडियो पर जो है 1200 के आसपास व्यूज़ है। तो यहाँ पर ये मेरी वीडियो जो है tubebuddy में थर्ड नंबर पर रैंक हो रही है। तो यहाँ पर आप जो इसका रिजल्ट वगैरह देख सकते हो, ट्रेंडिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पर आप जो चेक कर सकते हो कि कौन से चैनल ने कितनी बार वीडियो बनाई है या उसके चैनल पर जो कितने व्यूज़ वगैरह आए हैं। अब गाइस यहाँ पे मैं जो कीवर्ड लिखा था Facebook से पैसे कैसे कमाएं, इसको मैं रिमूव करके यहाँ पर कुछ और लिख देता हूँ, जैसे Facebook पेज कैसे बनाएं। अभी मेरा टॉपिक है यूट्यूब वीडियो का कि Facebook पेज कैसे बनाएं। तो सबसे पहले मैं keyword explorer में आके ये सर्च करूँगा कि इसकी सर्च वॉल्यूम कितनी है, इसका कॉम्पिटिशन कितना है। तो यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया Facebook पेज कैसे बनाएं। सिर्फ 100 में से 5 लोग जो है इस कीवर्ड को यूज़ करते हैं यूट्यूब में सर्च करने के लिए। इसका कॉम्पिटिशन आप भी देख सकते हो, सर्च वॉल्यूम देख सकते हो। अब यहाँ पर मैं गाइस लिख देता हूँ इंग्लिश में how to make Facebook page, और यहाँ पर अभी देखते हैं इसकी वॉल्यूम कितनी है और इसका सर्च वगैरह कितना आता है। तो यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया how to make Facebook page, तो 100 में से गाइस 30 लोग इस कीवर्ड को जो यूज़ करते हैं। अब मैं पहले यूज़ करने वाला था Facebook पेज कैसे बनाएं, उसमें सिर्फ 100 में से 5 ही लोग यूज़ करते हैं। अगर मैं वो कीवर्ड को यूज़ कर लेता अपने वीडियो में तो ऑब्वियसली बात है बहुत कम व्यूज़ आते हैं मेरे वीडियो पे। अब अगर मैं ये कीवर्ड को यूज़ करूँगा how to make Facebook page, तो 100 में से 30, मतलब थोड़े बहुत तो चांस है मेरे वीडियो पे व्यूज़ आने के। और गाइस इस कीवर्ड का जो सर्च वॉल्यूम है और जो कॉम्पिटिशन है वो भी ठीक ठाक है। अगर आप इस कीवर्ड को यूज़ करके वीडियो बनाओगे तो चांसेस है कि आपके वीडियो पे जो है ज़्यादा व्यूज़ आए। तो गाइस tubebuddy एप्लीकेशन में जो keyword explorer ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको अपने वीडियो को रैंक वगैरह कराना है तो यहाँ पर वीडियो बनाने के पहले आपको जो भी टॉपिक है यहाँ पर सर्च कर लेना होगा। जैसे अगर आपका टॉपिक है ऑनलाइन अर्निंग कैसे करें, तो आप लोगों को पता होगा कि बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर ने जो पहले से इस टॉपिक पर वीडियो बना रखे और उनके वीडियो रैंक भी है। ऐसे में अगर आपका चैनल नया नया है अगर आप यही कीवर्ड यूज़ करके वीडियो बनाओगे तो बहुत कम चांस है आपके वीडियो पे व्यूज़ आने के। तो यहाँ पर आपको करना होता है कुछ अलग, यानी कीवर्ड में थोड़े बहुत चेंजेस करने होते हैं। जैसे ऑनलाइन अर्निंग कैसे कमाएं, तो यहाँ पर आप जो 2020 ऐड कर सकते हो, ऑनलाइन अर्निंग कैसे कमाएं घर बैठ के, ये सब आपको जो थोड़े बहुत कीवर्ड इधर उधर करने होते हैं जिससे आपके वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ आए। जितना यूनिक कीवर्ड आप बनाओगे उतने ज़्यादा चांसेस होते हैं आपके वीडियो पे व्यूज़ आने के। और गाइस अगर आपने अभी तक मोबाइल या पीसी में tubebuddy एक्सटेंशन को डाउनलोड नहीं किया है या ऐड नहीं किया है तो जल्दी से जाके इसे ऐड कर लेना, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा हमें बेनिफिट मिलता है और इससे हमारे यूट्यूब चैनल को ग्रो करने में भी बहुत ज़्यादा हमें हेल्प मिलती है। तो I hope guys आप लोग समझ गए कि आपको कौन सा कीवर्ड यूज़ करना है अपने यूट्यूब वीडियो में और आपको ये वीडियो पसंद भी आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को ज़रूर से दबा देना। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।